चार दिन के अंदर मात्र सात हज़ार व्यूज, आप समझ सकते हैं कितना बड़ा बेइज्जती। chhotelal जी का गाना फ्लॉप काफ़ी बुरी तरीका से हुआ है। ज़िंदगी में पहली बार ऐसा हुआ है कि chhotelal जी का कोई गाना आया और चार दिन के अंदर मात्रम सात हज़ार व्यूज, आप समझ सकते हैं। अभी तक chhotelal जी का कोई ऐसा गाना नहीं है जो लाखों में व्यूज नहीं किया होगा दो तीन दिन के अंदर, हार्डली हार्डली एक सप्ताह के अंदर। ये पहला ऐसा गाना है जिस गाना का टाइटल था छोड़ी के जवानी नदी के पानी। ये गाना सुपर फ्लॉप हो गया है, हम्म बिल्कुल फ्लॉप। जोहार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक ठाक होंगे और आप लोग के प्यार और सपोर्ट की वजह से मैं भी ठीक ठाक हूँ। बहुत दिन के बाद इस चैनल में मेरा फेस वीडियो आ रहा है। दोस्तों मेरा एक्सीडेंट हो गया था बाइक से, बहुत भयानक एक्सीडेंट हुआ था, हाथ में बहुत चोट लग गया था और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे छिला गया है और नाक में और यहाँ होंठ में। आठ दिन तक मेरा ट्रीटमेंट चला और अभी मैं ठीक ठाक हूँ, इसीलिए हमारा वीडियो नहीं आ पा रहा था चैनल में फेस वीडियो। तो ठीक हो गए हैं हम और आप लोग के लिए इस चैनल में तबाही तबाही वाला वीडियो आएगा। तो आज हम बात करने वाले हैं chhotelal जी का, जिस गाना का टाइटल है छोड़ी के जवानी नदी के पानी। ये गाना इतना फ्लॉप हो गया, इतना फ्लॉप हो गया कि क्या ही कहें दोस्तों। आखिर chhotelal जी का ये गाना इतना फ्लॉप कैसे हो गया? आखिर हम chhotelal जी के उस गाने के ऊपर वीडियो क्यों नहीं बनाए, कारण क्या है, हम इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। chhotelal जी का जो ट्रेलर आया था ना, एस टी मैजिक से रिलीज हुआ था, तो उस ट्रेलर को मैंने अपने चैनल में अपलोड किया था। तभी लाफुंग ऑफिशियल का जो प्रोड्यूसर है ना, जो वीडियो में एक्टिंग किए हैं करमदेव उरांव, इन्होंने मेरे वीडियो में कमेंट करके क्या लिखते हैं पता है? वीडियो हटाओ नहीं तो स्ट्राइक मार रहे हैं। अच्छी बात है, मार दो स्ट्राइक, उड़ा दो मेरा चैनल को, हम कुछ भी नहीं बोलेंगे। यार मैंने उस गाना को प्रमोट किया और वो हमें बोल रहे हैं कमेंट करके कि उस वीडियो को हटाओ नहीं तो स्ट्राइक मार देंगे। इसी की वजह से हमने उस गाने के ऊपर कोई भी वीडियो नहीं बनाया। नेक्स्ट मजबूरन बनाना पड़ रहा है क्योंकि chhotelal जी का ज़िंदगी में पहली बार, जब से मैं देख रहा हूँ उनको, जब से मैं सुन रहा हूँ, मेरे ख्याल से अभी तक chhotelal जी का कोई ऐसा गाना नहीं है जो लाखों में व्यूज नहीं किया होगा। हार्डली हार्डली दो तीन दिन के अंदर लाखों में व्यूज चला जाता था। जी हाँ, ये बात सच है। ये पहला ऐसा गाना है जिस गाना का टाइटल था छोड़ी के जवानी नदी के पानी। ये गाना सुपर फ्लॉप हो गया है, हम्म बिल्कुल फ्लॉप। अभी हम इसका व्यूज दिखाते हैं आप लोगों को। मात्र चार दिन में इस वीडियो का व्यूज है सात हजार। आप समझ सकते हैं कितना सुपर फ्लॉप हुआ है। बुरा तरीका से chhotelal जी का ये गाना एकदम पूरा फ्लॉप हुआ है। और गाना गाना की बात की जाए ना तो गाना इतना मस्त था कि इसका जोड़ा ही नहीं है। काफ़ी मस्त था chhotelal जी का गाना और सात चार दिन के अंदर मात्रम सात हज़ार व्यूज, आप समझ सकते हैं कितना बड़ा बेइज्जती। आखिर chhotelal जी का ये गाना इतना फ्लॉप क्यों हो गया? इतना अच्छा सिंगर और इतना अच्छा उनका मार्केट बना हुआ था, बट ये गाना इतना फ्लॉप क्यों हो गया, कारण का है आप लोग जानते हैं। मात्र चार दिन में सात हज़ार व्यूज, दिन के अंदर कम से कम दो से तीन लाख मैक्सिमम व्यूज आना चाहिए था इस वीडियो के ऊपर, इस गाने के ऊपर, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मैं इसके बारे में बात नहीं करता, बट हमसे रहा ही नहीं गया, क्योंकि chhotelal जी का गाना इतना फ्लॉप हो गया कि हमको देख करके कुछ समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए हम इसके ऊपर वीडियो बना दिए। chhotelal जी का ये गाना इतना बुरी तरीका से फ्लॉप हुआ है ना कि कह भी नहीं सकते हैं। इसमें chhotelal जी का कोई गलती नहीं है, गलती है तो चैनल वालों की। हाँ, अच्छा से सीओ करते ही नहीं है। जब ये गाना रिलीज हुआ था ना तो हमें पता भी नहीं चला। जब उस कीवर्ड से हम सर्च मार रहे थे ना तो ये गाना सर्च लिस्ट तक में भी नहीं आ रहा था। अभी शायद आ रहा है सर्च लिस्ट में, कुछ व्यूज आया ना उसके बाद में ये गाना सर्च लिस्ट में आ रहा है, नहीं तो नहीं आ रहा था। इस गाने का जो है ना सीओ अच्छा से किया ही नहीं गया था, टैग वगैरह डिस्क्रिप्शन वगैरह अच्छा से लगाया ही नहीं गया था। लोग सोचते हैं ना कि chhotelal जी का गाना है तो ले लेंगे और अपलोड कर देंगे, जैसे भी अच्छा खासा वायरल हो जाएगा, बट ऐसा नहीं होता है। कभी-कभी खुद का दिमाग का इस्तेमाल भी किया जाता है। तो इसमें chhotelal जी का कोई गलती नहीं है, गाना फ्लॉप हुआ तो उससे उनका कोई नुकसान नहीं है, बट थोड़ा सा लगता है कि यार मेरा इतना अच्छा गाना था, इतना फ्लॉप हो गया। दोस्तों अभी तक आप इस वीडियो को नहीं देखे हैं, जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। अगर आप सुन लिए हैं तो आप कमेंट करके बताइएगा chhotelal जी का ये गाना कैसा लगा। chhotelal जी का ये गाना इतना बुरा तरीका से फ्लॉप हुआ, मुझे से सहन नहीं हुआ, इसलिए हमने एक वीडियो आप लोगों के लिए क्रिएट कर दिया। chhotelal जी का गाना फ्लॉप काफ़ी बुरी तरीका से हुआ, ज़िंदगी में पहली बार ऐसा हुआ है कि chhotelal जी का कोई गाना आया और चार दिन के अंदर मात्रम सात हज़ार व्यूज, आप समझ सकते हैं सात हज़ार व्यूज। तो यही था आज का अपडेट, मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मेरे तरफ से आप सभी को झारखंडी जोहार।